नमस्कार, अंतर्राष्ट्रीय खबरों के हमारे इस बुलेटिन में आपका स्वागत है। मैं हूं चंद्रशेखर जोशी। इस बुलेटिन में हम आपको रूबरू करवाते हैं दुनिया भर की हलचल से। तो आइए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखते हैं अंतर्राष्ट्रीय सुर्खियां। प्रचंड जीत के साथ 14 साल बाद सत्ता में लौटी ब्रिटेन की लेबर पार्टी। कीर स्टार्मर बने देश के नए प्रधानमंत्री, कहा तुरंत शुरू होगा बदलाव। ईंट से ईंट जोड़कर दोबारा मजबूत बनाएंगे देश। पीएम मोदी ने दी बधाई। ब्रिटेन के चुनाव में लेबर पार्टी की लहर में बह गई सत्ताधारी कंजर्वेटिव पार्टी। लेबर पार्टी ने 421 सीटों पर दर्ज की शानदार जीत। दशकों की करारी हार में 121 सीटों पर ही सिमट गई कंजर्वेटिव। इकहत्तर सीटों के साथ तीसरे स्थान पर रही लिबरल डेमोक्रेट। चुनावी मैदान में कंजर्वेटिव पार्टी के बड़े बड़े दिग्गज ढेर। पूर्व प्रधानमंत्री लिज ट्रस समेत 11 मंत्रियों ने गंवाई सीट। रिफॉर्म यूके पार्टी के नेता नाइजेल फराज आठवें प्रयास में पहुंचे संसद। ईरान में राष्ट्रपति चुनाव के दूसरे चरण के लिए वोटिंग। सुधारवादी मसूद पेजेश्कियन और कट्टरपंथी नेता सईद जलीली के बीच कड़ी टक्कर। पहले चरण में पेजेश्कियन को बयालीस दशमलव पांच प्रतिशत जबकि ईद जलीली को मिले अड़तीस दशमलव आठ फीसदी वोट। जीत के लिए 50 फीसदी से अधिक वोट हासिल करना जरूरी। आठ से 10 जुलाई तक रूस और ऑस्ट्रिया के दौरे पर रहेंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। बाईसवें भारत रूस वार्षिक शिखर सम्मेलन में लेंगे हिस्सा। इकतालीस वर्षों में किसी भारतीय प्रधानमंत्री की होगी पहली ऑस्ट्रिया यात्रा। और आइए सबसे पहले आपको लिए चलते हैं यूरोप की ओर। ब्रिटेन में हुए आम चुनाव में ऋषि सुनक की कंजर्वेटिव पार्टी को करारी हार मिली है और लेबर पार्टी इन चुनावों में बड़े बहुमत से विजयी हुई है। कीर स्टार्मर अब ब्रिटेन के नए प्रधानमंत्री हैं। स्टार्मर ने कहा कि उनकी सरकार अब ब्रिटेन का पुनर्निर्माण करेगी। इससे पहले ऋषि सुनक ने बकिंघम पैलेस पहुंच औपचारिक रूप से किंग चार्ल्स को इस्तीफा सौंपा। कंजर्वेटिव पार्टी की करारी शिकस्त के बाद ऋषि सुनक ने 10 डाउनिंग स्ट्रीट के बाहर राष्ट्र को संबोधित भी किया।
ब्रिटेन के प्रधानमंत्री के आधिकारिक आवास 10 डाउनिंग स्ट्रीट के बाहर उत्साहित लोगों की भारी भीड़। प्रचंड जनादेश मिलने के बाद राष्ट्र प्रमुख चार्ल्स की तरफ से सरकार गठन का न्योता मिलने के बाद नए प्रधानमंत्री कीर स्टार्मर ऐतिहासिक इमारत के बाहर के बदलाव के लिए तुरंत काम शुरू करने का भरोसा दिया। स्टार्मर ने नई नीतियों का वादा करते हुए कहा कि किसी देश को बदलना स्विच दबाने जैसा नहीं है। हालाँकि परिवर्तन अवश्य होगा जो लोगों की जिंदगी में बड़े बदलाव लाएगा, लेकिन इसमें समय लगेगा।
I have just returned from Buckingham Palace, where I accepted an invitation from His Majesty the King to form the next government of this great nation.
परिवर्तन का काम तुरंत शुरू होगा। इसमें कोई संदेह नहीं है कि हम ब्रिटेन का पुनर्निर्माण करेंगे। देश पहले, पार्टी बाद में, हम इसी तरह सेवा करेंगे।
ऐतिहासिक चुनाव में प्रचंड बहुमत हासिल करने वाली लेबर पार्टी के नेता स्टार्मर अपनी पत्नी विक्टोरिया स्टार्मर के साथ राजमहल पहुँचे। स्टार्मर ने किंग चार्ल्स से मुलाकात की। किंग चार्ल्स ने स्टार्मर को नई सरकार बनाने का निमंत्रण दिया। नए प्रधानमंत्री स्टार्मर कार्यभार संभालने के लिए डाउनिंग स्ट्रीट पहुँचे। उन्होंने प्रचंड जनादेश के लिए देश की जनता का आभार जताया। उन्होंने कहा कि चाहे आपने लेबर पार्टी को वोट दिया हो या नहीं दिया हो, लेकिन मेरी सरकार आपकी सेवा करती रहेगी।
The outgoing Prime Minister Rishi Sunak.
हर किसी के साथ सम्मान और गरिमा के साथ व्यवहार किया जाएगा।
His achievement as the first British Asian Prime Minister of our country, the extra effort that that will have required.
बिजली बिलों में कटौती, सबको बिजली जैसे काम तुरंत किए जाएँगे।
इससे पहले ऋषि सुनक बकिंघम पैलेस पहुँचे और औपचारिक रूप से किंग चार्ल्स को इस्तीफा सौंपा। कंजर्वेटिव पार्टी की करारी शिकस्त के बाद ऋषि सुनक ने 10 डाउनिंग स्ट्रीट के बाहर राष्ट्र को संबोधित किया। उन्होंने बीते कई दशकों में पार्टी के सबसे खराब प्रदर्शन के लिए राष्ट्र से माफी मांगी। उन्होंने कहा कि इस नतीजे से सीख लेने की जरूरत है।
To the country, I would like to say first and foremost, I am sorry.
काफी कुछ सीखने और देखने के लिए है और मैं इस हार की पूरी जिम्मेदारी लेता हूँ।
I have given this job my all, but you have sent the clear signal that the government of the United Kingdom must change, and yours.
इसके लिए मैं देश से माफी माँगता हूँ।
गुरुवार को हुए आम चुनाव में लेबर पार्टी ने शानदार जीत दर्ज करते हुए 412 सीटें हासिल की हैं। संसद में बहुमत के लिए 326 सीटों की जरूरत होती है और इसके साथ ही 14 साल से देश की सत्ता पर काबिज कंजर्वेटिव सरकार का अंत हो गया। अब कीर स्टार्मर के सामने मौजूदा चुनौतियों से निमटकर जनता से किए गए वादों को पूरा करने की जिम्मेदारी है।
आपको बता दें कि ब्रिटेन के नए प्रधानमंत्री कीर स्टार्मर ने अपने मंत्रिमंडल की घोषणा कर दी है। एंजेला रेना को उप प्रधानमंत्री बनाया गया है, वहीं अवेट कूपर को गृह मंत्री जबकि डेविड लैमी को विदेश मंत्री नियुक्त किया गया है।
रेचल रीव्स ब्रिटेन की पहली महिला वित्त मंत्री बनाई गई हैं। जॉन हीली रक्षा मंत्री नियुक्त किए गए हैं। बेस स्ट्रीटिंग को स्वास्थ्य सचिव मंत्री बनाया गया है। ब्रिजेट फिलिप्सन को शिक्षा मंत्री नियुक्त किया गया है। लिज कैंडल को कार्य और पेंशन का मंत्रालय सौंपा गया है। एड मिलीबैंड नए ऊर्जा मंत्री होंगे। शबाना महमूद को न्याय मंत्रालय की ज़िम्मेदारी मिली है। ब्रिटेन में लेबर पार्टी की इस बड़ी जीत के हीरो रहे ब्रिटेन के नए प्रधानमंत्री कीर स्टार्मर। पेशे से वकील कीर स्टार्मर का जन्म 2 सितंबर उन्नीस सौ बासठ को ब्रिटेन में हुआ। पूर्वी इंग्लैंड के सरी में ऑक्सटेड नामक एक छोटे शहर में पले बड़े स्टार्मर एक मध्यम वर्गीय परिवार से आते हैं। पिता एक कारखाने में कारीगर थे तो माँ अस्पताल में नर्स। आइए उनके बारे में बताती है एक रिपोर्ट आपको दिखाते हैं।
पाँच साल पहले 2019 में जब लेबर पार्टी को शर्मनाक हार का सामना करना पड़ा तो कई तरह के सवाल उठे। फिर पार्टी एक ऐसे नेता के हाथ में आई जिसने न सिर्फ संगठनात्मक रूप से पार्टी में जान फूका, बल्कि जनता से जुड़ने और अपनी नीतियों को ठीक से समझाने में सफल भी रही। नतीजा 4 जुलाई 2024 को दुनिया ने देखा। पिछले 14 साल से सत्ता पर काबिज कंजर्वेटिव पार्टी को न सिर्फ टेन डाउनिंग स्ट्रीट से बाहर का रास्ता दिखा दिया, बल्कि दशकों के अपने सबसे खराब प्रदर्शन से भी उसे गुजरना पड़ा। लेबर पार्टी को नई ऊंचाइयों पर ले जाने वाले कीर स्टार्मर हैं, जिन्होंने 2020 में पार्टी की कमान संभाली। पेशे से वकील कीर स्टार्मर का जन्म 2 सितंबर उन्नीस सौ बासठ को ब्रिटेन में हुआ। पूर्वी इंग्लैंड के सरी में ऑक्सटेड नामक एक छोटे से शहर में पले बढ़े स्टार्मर एक मध्यवर्गीय परिवार से आते हैं। पिता एक कारखाने में कारीगर थे तो मां अस्पताल में नर्स। मां एक दुर्लभ बीमारी से पीड़ित थीं, जिसके चलते उन्हें बचपन में काफी परेशानियों का सामना करना पड़ा। स्टार्मर ने 1985 में लीड्स विश्वविद्यालय से कानून में स्नातक की डिग्री हासिल की। इसके साथ ही विश्वविद्यालय जाने वाले अपने परिवार के वे पहले सदस्य बने। बतौर वकील उन्होंने कई बड़ी उपलब्धियां हासिल की। उन्हें मानवाधिकारों से जुड़े मामलों में विशेषज्ञता हासिल है। स्टार्मर पहली बार 2015 में संसद के लिए चुने गए। इसके बाद वे एक साल तक ब्रिटेन की शैडो कैबिनेट में आव्रजन मंत्री थे। इसके अलावा स्टार्मर 2016 से 2020 तक यूरोपीय संघ से बाहर निकलने के लिए शैडो राज्य मंत्री भी थे। 2019 के आम चुनाव में पार्टी की करारी हार के बाद 2020 में पार्टी के अध्यक्ष और प्रतिपक्ष के नेता बने। पार्टी के नेता के रूप में उभरे कीर स्टार्मर ने पार्टी की पिछली लाइन से खुद को अलग कर लिया। उन्होंने हाउस बिल्डिंग, अर्थव्यवस्था और एनएचएस को ठीक करने जैसी चिंताओं को दूर करने पर ध्यान केंद्रित किया।
स्टार्मर के नेतृत्व में लेबर पार्टी ने जो बड़े वादे किए, उनमें ब्रिटेन की स्वास्थ्य व्यवस्था एनएचएस की प्रतीक्षा सूचियों को कम करने के लिए हर हफ़्ते चालीस हज़ार से अधिक अपॉइंटमेंट उपलब्ध कराना शामिल है। ब्रिटेन के चुनाव में आप्रवासन एक बड़ा मुद्दा था। लेबर पार्टी ने छोटी नावों के ज़रिए लोगों की तस्करी को रोकने के लिए सीमा सुरक्षा कमांड स्थापित करने का वादा किया। साथ ही कानूनों में सुधार करके 15 लाख नए घर बनाने और नए आवास विकास में पहली बार घर खरीदने वालों को पहली प्राथमिकता देने की योजना का प्रस्ताव रखा। शिक्षा भी एक अन्य प्राथमिकता है। स्टार्मर ने पैंसठ सौ शिक्षकों की भर्ती करने और निजी स्कूलों के लिए कर छूट समाप्त करके उनके वेतन का वित्त पोषण करने का वादा किया है।
तो ब्रिटेन में करीब 14 साल के बाद लेबर पार्टी ने सत्ता में वापसी की है। इन चुनावों में लेबर पार्टी ने हाउस ऑफ कॉमन्स की 650 सीटों के लिए हुए चुनाव में 412 पर जीत दर्ज की है, जबकि सत्ताधारी कंजर्वेटिव पार्टी 121 सीटों पर सिमट गई है। वहीं कंजर्वेटिव पार्टी के लिए ये चुनावी परिणाम एक ऐतिहासिक हार के रूप में देखे जा रहे हैं। ब्रिटेन के आम चुनाव में लेबर पार्टी ने प्रचंड जनादेश हासिल कर 14 साल बाद सत्ता में वापसी की है। हाउस ऑफ कॉमन्स की 650 सीटों के लिए हुए चुनाव में 412 पर जीत दर्ज की है, जबकि सत्ताधारी कंजर्वेटिव पार्टी 121 सीटों पर सिमट गई है। ये कंजर्वेटिव पार्टी की पिछले कई दशकों में सबसे बड़ी हार है। सरकार बनाने के लिए 326 सीटों की जरूरत होती है और लेबर पार्टी का नंबर इससे कहीं अधिक है। शुक्रवार को आए नतीजों के आधार पर पार्टियों की स्थिति कुछ इस तरह है। लेबर पार्टी 412, कंजर्वेटिव 121, लिबरल डेमोक्रेट 71, एसएनपी 9, एसएफ 7, अन्य 28। वहीं अगर वोट शेयर की बात करें तो लेबर पार्टी को 33.7 फीसदी वोट मिले हैं, जबकि कंजर्वेटिव को 23.7 प्रतिशत। वहीं लिबरल डेमोक्रेट 12.2 फीसदी, एसएनपी को 2.5, एसएफ को 0.7 प्रतिशत वोट मिले हैं। लेबर पार्टी की शानदार जीत के बाद कीर स्टार्मर ब्रिटेन के अट्ठावनवें प्रधानमंत्री बन गए हैं। कंजर्वेटिव पार्टी के लिए ये चुनावी परिणाम एक ऐतिहासिक हार के रूप में देखा जा रहा है। पिछले कुछ वर्षों में पार्टी को कई चुनौतियों का सामना करना पड़ा है, जिनमें ब्रेग्जिट, कोविड 19 महामारी और रूस यूक्रेन संघर्ष के कारण आर्थिक संकट शामिल है। इसके अलावा पूर्व प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन और लिज ट्रस की विवादास्पद नीतियों से भी पार्टी को नुकसान पहुँचा। वहीं लिबरल डेमोक्रेट ने शानदार प्रदर्शन करते हुए इस आम चुनाव में इकहत्तर सीटों पर जीत दर्ज की है। पिछले चुनाव में पार्टी के सिर्फ 11 सदस्य ही हाउस ऑफ कॉमन्स पहुँचने में सफल हुए थे।
लेबर पार्टी की प्रचंड जीत और कंजर्वेटिव पार्टी की बड़ी हार के साथ ही एक छोटी पार्टी रिफॉर्म यूके और इसके नेता निगेल फराज की भी बात हो रही है। रिफॉर्म यूके भले ही चार सीटों पर सिमट गई हो, लेकिन कंजर्वेटिव की बड़ी हार और लेबर पार्टी की प्रचंड जीत में उसका बड़ा रोल माना जा रहा है। ब्रिटिश चुनाव नतीजों पर नजर डालें तो जिन सीटों पर लेबर पार्टी के उम्मीदवार आराम से जीतने में सफल रहे, उन सीटों पर रिफॉर्म यूके का प्रदर्शन बेहतर रहा है। ऐसी बहुत सी सीटें जहां रिफॉर्म यूके दूसरे स्थान पर है, जबकि कंजर्वेटिव तीसरे पायदान पर है। ब्रिटेन के आम चुनाव में लेबर पार्टी की भारी जीत के बाद विश्व नेताओं ने कीर स्टर्मर को बधाई दी है। लेबर पार्टी की ऐतिहासिक जीत पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कीर स्टर्मर को बधाई दी है। पीएम मोदी ने सोशल मीडिया एक्स पर लिखा कि कीर स्टर्मर को ब्रिटेन के आम चुनाव में उल्लेखनीय जीत पर हार्दिक बधाई एवं शुभकामनाएं। मैं आपसी विकास और समृद्धि को बढ़ावा देने, सभी क्षेत्रों में भारत ब्रिटेन व्यापक रणनीतिक साझेदारी को और मजबूत करने के लिए हमारे सकारात्मक और रचनात्मक सहयोग की आशा करता हूं। और आपको बता दें कि ब्रिटेन के चुनाव में ऋषि सुनक कैबिनेट का प्रदर्शन अब तक सबसे खराब रहा है। ग्यारह मंत्रियों ने सीटें गंवाई हैं। इससे पहले उन्नीस सौ सतानबे में किसी मौजूदा सरकार ने चुनाव में सबसे खराब प्रदर्शन किया था, जब तत्कालीन प्रधानमंत्री जॉन मेजर के नेतृत्व वाली सत्तारूढ़ कंजर्वेटिव पार्टी के सात कैबिनेट मंत्री अपने अपने निर्वाचन क्षेत्रों में हार गए थे।
ब्रिटिश आम चुनाव में लेबर पार्टी को ऐतिहासिक जीत मिली तो वहीं कंजर्वेटिव पार्टी के बड़े बड़े दिग्गज चुनावी मैदान में ढेर हो गए। कंजर्वेटिव पार्टी की नेता और ब्रिटेन की पूर्व प्रधानमंत्री लिज ट्रस भी साउथ वेस्ट नॉरफॉक सीट से चुनाव हार गईं। रिकॉर्ड संख्या में ऋषि सुनक सरकार के कैबिनेट मंत्री भी अपनी सीट नहीं बचा सके। चुनाव हारने वालों में शिक्षा मंत्री जिलियन कीगन, रक्षा मंत्री ग्रांट शैप्स और हाउस ऑफ कॉमन्स के नेता पेनी मॉर्डेंट सबसे हाई प्रोफाइल कैबिनेट मंत्रियों में शामिल हैं। वहीं कानून मंत्री एलेक्स चॉक, संस्कृति मंत्री लूसी फ्रेजर और विज्ञान मंत्री मिशेल डॉनलन को भी करारी शिकस्त झेलनी पड़ी। वेटरन्स मामलों के मंत्री जॉनी मर्सर, मुख्य सचेतक साइमन हार्ट, परिवहन मंत्री मार्क हार्पर, वेल्स मामलों के मंत्री डेविड टीसी डेविस और अटॉर्नी जनरल विक्टोरिया प्रेंटिस को भी अपने अपने संसदीय क्षेत्रों में हार का सामना करना पड़ा। जहां टोरी पार्टी के दिग्गजों को हार का सामना करना पड़ा, वहीं ब्रिटेन के चुनावों में कुछ दलों ने उम्मीद से बेहतर प्रदर्शन कर सभी को हैरान कर दिया है। रिफॉर्म यूके पार्टी के नेता नाइजल फराज आठवें प्रयास में क्लैक्टन सीट से चुनाव जीतकर संसद पहुंचने में कामयाब रहे। साथ ही उनकी पार्टी के तीन अन्य नेताओं को भी संसदीय चुनाव में जीत मिली और दक्षिणपंथी पार्टी रिफॉर्म यूके चार सीटें जीतने में सफल रही। फराज ब्रिटेन के यूरोपीय संघ छोड़ने के फैसले के पीछे प्रेरक शक्ति रहे हैं। टोरी पार्टी की हार पर फराज ने कहा कि ये कंजर्वेटिव पार्टी के अंत की शुरुआत है।
हमारी पार्टी ने इस चुनाव में जो हासिल किया वह बेहद खास है। मेरा विश्वास करो दोस्तों, यह उस दिशा में पहला कदम है जो आप सभी को चौंका देगी।
उम्मीद से बेहतर प्रदर्शन करने वालों में ग्रीन पार्टी भी शामिल रही। ग्रीन पार्टी ने अब तक का अपना शानदार प्रदर्शन करते हुए चार सीटों पर जीत दर्ज की। अब तक पार्टी ने केवल ब्राइटन पेविलियन के ईस्ट ससेक्स निर्वाचन क्षेत्र में ही जीत हासिल की थी, लेकिन इस चुनाव में ग्रीन पार्टी न सिर्फ उस सीट को बचाने में सफल रही, बल्कि ब्रिस्टल सेंट्रल, वेवनी वैली और नॉर्थ हर्टफोर्डशायर में भी जीत हासिल की। ग्रीन पार्टी को इस चुनाव में करीब सात प्रतिशत वोट मिले हैं, जबकि पिछले आम चुनाव में तीन प्रतिशत से भी उन्हें कम वोट मिले थे।
और आइए अब आपको बताते हैं कि ब्रिटेन की शासन व्यवस्था कैसी होती है और वहाँ पर सत्ता का हस्तांतरण कैसे होता है। तो ब्रिटेन की अगर हम बात करें तो ब्रिटेन की शासन व्यवस्था की अगर बात करते हैं तो वहाँ पर राजतंत्र भी है और राजतंत्र के साथ साथ वहाँ पर संसदीय प्रणाली भी वहाँ पर है, यानी कि राजा भी वहाँ पर होता है और सरकार भी वहाँ पर होती है। राजतंत्र के साथ साथ संसदीय प्रणाली है। राजा राष्ट्र प्रमुख वहाँ पर होता है, राजा को वहाँ पर राष्ट्र प्रमुख माना जाता है और उसके अलावा एक सरकार चुनी जाती है और राजा जो हैं वो सरकार बनाने का न्योता देते हैं। यानी कि भारत में जिस तरह से राष्ट्रपति सरकार बनाने का न्योता देते हैं, वहाँ पर राजा सरकार बनाने का न्योता देते हैं। निवर्तमान पीएम का सरकारी आवास के बाहर होता है विदाई भाषण और जो प्रधानमंत्री पिछली सरकार के जो प्रधानमंत्री होते हैं वो सरकारी आवास के बाहर विदाई भाषण देते हैं। भाषण के बाद वो बकिंघम पैलेस जाकर इस्तीफा सौंपते हैं राजा को। तो ये वहाँ की सत्ता हस्तांतरण की प्रक्रिया हम बता रहे हैं। राजा बहुमत हासिल करने वाली पार्टी को सरकार बनाने का न्योता देते हैं। तो सत्ता हस्तांतरण की जो प्रक्रिया है उसमें निवर्तमान और भावी पीएम के राजा से मुलाकात के बीच राजा के पास होती है सत्ता, यानी कि जो भावी पीएम है और निवर्तमान निवर्तमान पीएम है उन दोनों के बीच का जो समय है उस दौरान में राजा के पास ही सत्ता होती है। संसदीय लोकतंत्र पूरी तरह से इस दौरान में शून्य हो जाता है, यानी कि उस समय पे पूरी सत्ता जो है वो राजा के पास होती है और राजा से मुलाकात भावी पीएम की मुलाकात को किसिंग द हैंड सेरेमनी कहा जाता है। तो ये काफी महत्वपूर्ण टर्म है वहां पर। और मुलाकात के बाद सत्ता की सारी जो शक्तियां हैं वो नए पीएम के पास चली जाती हैं, यानी कि जो भावी पीएम हैं वो जैसे ही राजा से मुलाकात करते हैं उसके बाद वो प्रधानमंत्री बन जाते हैं और राजा से मुलाकात के बाद आधिकारिक गाड़ी में पीएम वापस लौटते हैं। और जब वो राजा के पास जाते हैं अपनी निजी गाड़ी से जाते हैं। और भावी प्रधानमंत्री, ये जो किसिंग द हैंड सेरेमनी के बारे में हम आपको बता रहे थे, भावी प्रधानमंत्री झुककर राजा से हाथ मिलाते हैं, इसको किसिंग द हैंड सेरेमनी कहते हैं। इस पल की तस्वीर खींची जाती है और इस प्रक्रिया को आधिकारिक तौर पर सत्ता हस्तांतरण की निशानी माना जाता है ब्रिटेन के अंदर में। नए प्रधानमंत्री आधिकारिक पीएम आवास 10 डाउनिंग स्ट्रीट के बाहर भाषण देते हैं, यानी कि पहले जो पुराने प्रधानमंत्री हैं वो जब राजा के पास जाते हैं वो भाषण देते हैं, और जब नए प्रधानमंत्री राजा के पास मिलकर वापस आते हैं तो वो 10 डाउनिंग स्ट्रीट के बाहर वो भाषण देते हैं। हम यहाँ पर एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, उसके बाद कुछ और अंतर्राष्ट्रीय खबरें आपको बताएंगे।
एमडीएच का किचन किंग किचन में हो तो हम सब कुछ बना सकते हैं। बैंगन का भरता, आलू गोभी, भिंडी मसाला और भी बहुत कुछ।
MDH, MDH.
बात जब पीढ़ियों के लिए बनने वाले घर की हो तो जिम्मेदारी बड़ी हो जाती है। गैलेंट समझता है ये जिम्मेदारी। अब डबल एम रिब्स के साथ गैलेंट एडवांस टीएमटी रीबार, निर्माण का रियल हीरो।
काफी टैलेंटेड है आपकी बेटी।
सर बड़ी होकर इंडिया के लिए खेलना चाहती है। उसके फ्यूचर के लिए अभी से मैंने सेविंग भी स्टार्ट कर दी है।
फ्यूचर की बात है तो सिर्फ उसे नहीं, आपको भी मैदान में उतरना पड़ेगा।
मुझे?
इनका मतलब है म्यूचुअल फंड्स के मैदान में सिर्फ सेविंग्स नहीं, हर महीने म्यूचुअल फंड्स में भी इन्वेस्ट कीजिए,
वरना आपकी बेटी तो बड़ी होगी,
पर उसके लिए सेव किए हुए पैसे शायद उतने ही रह जाएंगे।
सही है सर।
म्यूचुअल फंड निवेश बाजार जोखिमों के अधीन है। योजना से जुड़े सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें।
ज्यादा उपज और भरपूर मुनाफा भी,
दोनों मिलेंगे टोरी से। एक हाथ में खरपतवार की हार और दूसरे हाथ में ज्यादा पैदावार। समझे? आईआईएल के ट्रैक्टर ब्रांड का टोरी। अब खरपतवार होगा हक्का बक्का, बढ़ेगा मक्का।
गोल्डी छोले मसाले, जहां जाएं रिश्ते बनाएं।
स्वागत है आपका ब्रेक के बाद, और आइए अब आपको लिए चलते हैं एशिया की ओर।
ईरान में पहले चरण के राष्ट्रपति चुनाव में किसी भी उम्मीदवार को बहुमत नहीं मिला। उसके बाद यहां दूसरे चरण का चुनाव कराया गया और अब मतदान के नतीजों का इंतजार है। शुक्रवार को हुए मतदान में दो उम्मीदवारों, सुधारवादी मसूद पेजेश्कियन और कट्टरपंथी नेता सईद जलीली के बीच कड़ी टक्कर है। आइए आपको एक रिपोर्ट दिखाते हैं।
ईरान में शुक्रवार को राष्ट्रपति पद के दूसरे चरण के लिए हुए मतदान के बाद अब नतीजों का इंतजार है। इससे पहले देश में 28 जून को राष्ट्रपति चुनाव के लिए पहले चरण का मतदान हुआ था, जिसमें किसी भी उम्मीदवार को बहुमत नहीं मिला था। शुक्रवार को मतदान में दो उम्मीदवारों में से सुधारवादी मसूद पेजेशकियन और कट्टरपंथी नेता सईद जलीली के बीच टक्कर है। ईरान में राष्ट्रपति पद का चुनाव जीतने के लिए 50 फीसदी वोट हासिल करना जरूरी होता है। पिछले हफ्ते हुए चुनाव में पेजेशकियान को बयालीस दशमलव पाँच फीसदी वोट मिले थे, जबकि सईद जलीली को अड़तीस दशमलव आठ फीसदी वोट मिले। इन दोनों उम्मीदवारों में से कोई भी 50 फीसदी वोट हासिल नहीं कर पाया। इसलिए दूसरे चरण के चुनाव में सबसे ज्यादा वोट हासिल करने वाले इन्हीं दो उम्मीदवारों के बीच मुकाबला है। मसूद पेजेशकियन का जन्म 29 सितंबर उन्नीस सौ चौवन को हुआ था। उनहत्तर वर्षीय सुधारवादी नेता पेजेशकियन पेशे से हार्ट सर्जन रह चुके हैं। पेजेशकियन 2008 से ईरान के तबरीज से संसद के सदस्य हैं और 2016 से 2020 तक डिप्टी स्पीकर रहे हैं। राष्ट्रपति मोहम्मद खातमी के कार्यकाल में पेजेशकियन स्वास्थ्य मंत्री भी रह चुके हैं। वहीं सईद जलीली का जन्म 6 सितंबर 1965 को हुआ। सईद जलीली अट्ठावन वर्षीय कट्टरपंथी नेता हैं। जलीली ने 2013 में राष्ट्रपति पद के लिए चुनाव लड़ा था, लेकिन वे इसमें असफल रहे। 2021 में इब्राहिम रईसी के पक्ष में जलीली ने अपना नाम वापस ले लिया था। जलीली ईरान के पूर्व परमाणु वार्ताकार हैं। वर्तमान में जलीली एक्सपीडियंसी डिस्कर्नमेंट काउंसिल के सदस्य हैं। ईरान में पहले चरण के राष्ट्रपति चुनाव में लगभग 40 फीसदी मतदान हुआ था, जो कि बेहद कम था। साल उन्नीस सौ उन्यासी में हुई इस्लामी क्रांति के बाद से अब तक का ये सबसे कम वोटर टर्नआउट है। चुनाव में कम भागीदारी को इस्लामिक गणराज्य में अविश्वास के रूप में देखा जा रहा है। दूसरे चरण के चुनाव में ईरान के सर्वोच्च नेता अयातुल्ला अली खामेनेई ने वोट डालने के बाद ईरान की जनता से ज्यादा से ज्यादा वोटिंग करने की अपील की। ईरान में राष्ट्रपति का चुनाव चार साल के कार्यकाल के लिए होता है। कोई भी राष्ट्रपति लगातार दो बार से अधिक इस पद पर नहीं रह सकता है।
राष्ट्रपति देश का दूसरा सबसे बड़ा अधिकारी होता है। राष्ट्रपति कार्यपालिका का प्रमुख होता है और संविधान का पालन सुनिश्चित कराना उसकी ज़िम्मेदारी होती है। देश की सेनाओं पर राष्ट्रपति का नहीं, बल्कि सर्वोच्च नेता का नियंत्रण होता है। वह सुरक्षा, रक्षा और विदेश मामलों के मुद्दों पर फैसले लेते हैं। राष्ट्रपति पद के सभी उम्मीदवारों को गार्जियन काउंसिल की मंजूरी मिलनी ज़रूरी होती है। मंत्रिमंडल के सदस्यों का चुनाव राष्ट्रपति करते हैं, लेकिन मंत्रिमंडल के सदस्यों के नाम का अनुमोदन संसद की ओर से होना ज़रूरी है। बता दें कि ईरान में राष्ट्रपति चुनाव अगले साल जून में होना था, लेकिन 19 मई को हेलीकॉप्टर दुर्घटना में राष्ट्रपति इब्राहिम रईसी की मृत्यु हो गई। उनके साथ हेलीकॉप्टर में विदेश मंत्री होसैन अमीर अब्दुल्लाहियान और अन्य अधिकारियों की भी जान चली गई थी। इब्राहिम के निधन के बाद ईरान में स्नैप पोल कराया जा रहा है।
अगली खबर की ओर चलते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 8 से 10 जुलाई के बीच रूस और ऑस्ट्रिया की आधिकारिक यात्रा पर रहेंगे। 8 और 9 जुलाई को रूस की दो दिवसीय यात्रा के दौरान पीएम भारत रूस वार्षिक शिखर सम्मेलन में शामिल होंगे। इस दौरान दोनों देशों के बीच बहुआयामी संबंधों पर विस्तृत समीक्षा की संभावना है। वहीं रूस के बाद पीएम मोदी ऑस्ट्रिया जाएँगे। 41 वर्षों में किसी भारतीय प्रधानमंत्री की ये पहली ऑस्ट्रिया यात्रा है। राजनयिक संबंधों की दृष्टि से इसे बेहद अहम माना जा रहा है। तो अंतर्राष्ट्रीय खबरों के हमारे इस बुलेटिन में आज फिलहाल इतना ही। आप हमारी पूरी टीम को इजाजत दीजिए। नमस्कार।